देखिए, Bihar में शिक्षा विभाग की तरफ से आए दिन नए नए फरमान जारी किए जाते हैं और वो फरमान Bihar के सभी विद्यालय, विश्वविद्यालय और Bihar के बच्चों पर लागू होते हैं। ऐसे में Bihar के शिक्षा विभाग ने एक बार फिर से नया फरमान जारी किया है और वो फरमान ये है कि Bihar के सभी विश्वविद्यालयों को परीक्षा का रिजल्ट परीक्षा खत्म होने के 30 दिनों के अंदर जारी करना होगा। देखिए, आमतौर पर Bihar के एजुकेशन सिस्टम, शिक्षा व्यवस्था के लिए कहा जाता है कि Bihar की शिक्षा व्यवस्था काफ़ी चरमराई हुई है और Bihar में होता यूं है कि परीक्षार्थियों के, विद्यार्थियों के सेशन बहुत लेट होते हैं और परिणाम भी उतना ही लेट आता है। ऐसे में तीन साल के ग्रेजुएशन को पाँच साल लग जाते हैं। लेकिन आपको बता दें कि शिक्षा विभाग की तरफ से एक बड़ा फरमान जारी किया गया है और वो फरमान ये है कि Bihar की किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर कोई परीक्षा होती है तो उसका परिणाम परीक्षा के 30 दिनों के अंदर आ जाने चाहिए। उच्च शिक्षा निदेशालय ने इसका निर्देश सभी विश्वविद्यालयों को दिया है। पिछले दिनों सभी विश्वविद्यालयों के कुल सचिव के साथ हुई बैठक में उच्च शिक्षा निदेशालय ने परीक्षा कैलेंडर भी जारी किया। Bihar के यूनिवर्सिटी में सेशन लेट और समय से परीक्षा लेकर रिजल्ट प्रकाशित करनी बड़ी चुनौती है। सेशन लेट के कारण बड़ी संख्या में छात्रों का पलायन भी हर साल होता है। परीक्षा कैलेंडर में परीक्षा से लेकर रिजल्ट तक की अवधि तय कर दी गई है। हालांकि कुछ कुल सचिवों का कहना है कि हम लोगों के पास राजभवन का भी कैलेंडर है। इस पर जब हम लोगों ने निदेशालय से पूछा तो कहा गया कि इस तरह से परीक्षा ली जाए कि दोनों कैलेंडर की बात रह जाए। Bihar Bihar यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर ने भी अपना परीक्षा कैलेंडर तैयार किया है। इस कैलेंडर में वर्ष 2025 तक के स्नातक, पीजी और वोकेलेशन की होने वाली परीक्षाओं का जिक्र है। बीआरबीयू में परीक्षा के साथ रिजल्ट की भी तारीख तय की गई है। इस परीक्षा कैलेंडर को वीवी की तरफ से राजभवन भी भेज दिया गया है। हालांकि अभी परीक्षा कैलेंडर के हिसाब से परीक्षाएं पिछड़ गई हैं। सबसे पहले स्नातक की इंटरनल की परीक्षा ही पीछे हो गई है। सितंबर में होने वाली परीक्षा की तारीख अक्टूबर में जारी की गई है। निदेशालय की तरफ से जारी कैलेंडर के अनुसार पीजी थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा 15 नवंबर से 30 दिसंबर तक करा लेनी है, लेकिन बीआरबीयू में पीजी सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा फॉर्म भरने की तारीख जारी की गई है। हालांकि वीवी को इस परीक्षा की तारीख तय करने की छूट दी है। तय अवधि में वह परीक्षा की तारीख अपनी सुविधा के हिसाब से निर्धारित कर सकते हैं। लेकिन आपको बता दें कि अब ये बड़ी खुशी है और काफ़ी राहत की बात है कि Bihar में शिक्षा विभाग की तरफ से एक नया फरमान जारी किया गया है, नया निर्देश लागू किया गया है कि Bihar के किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर कोई परीक्षा होती है तो उसके परिणाम को अविलंब यानी बिना किसी देरी के परीक्षा के समाप्त होने के 30 दिन के भीतर यानी एक महीने के अंदर रिजल्ट आ जाना चाहिए, ताकि रिजल्ट लेट आने की वजह से, सेशन लेट होने की वजह से जो बच्चे Bihar से पलायन कर रहे हैं, किसी अन्य राज्यों में जाकर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, उनकी ये सारी समस्या खत्म हो सके और बच्चों का जो पढ़ाई है वो ससमय पूरी हो सके। तीन साल का ग्रेजुएशन तीन साल में कंप्लीट हो, दो साल की पीजी दो साल में कंप्लीट हो, इन सारी चीज़ों को आ, विशेष ध्यान में रखते हुए शिक्षा विभाग की तरफ से नए निर्देश, नया फरमान जारी किया गया है। बाकी आपको शिक्षा विभाग का ये पहल कैसा लगा, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।